दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से फिलीप कार्ड से आप से गलती से कोई ओर्डर हो जाता है आप चाहते हैं उस ओर्डर का कैंसिल करना तो आप लोगों से कैंसिल नहीं हो पाता है तो मैं आप सभी को आज की इस वीडियो में स Simple so Accountable option click करना है और Accountable option click करने के बाद यहाँ पे आपको एक option को मिल जाएगा order का order पीरे पार किल्ए करना है और जैसके यहांपर खर वी nor किये होंगे वह सभिवाटन को यहांपर दिखने को रखर जैसी कि मैं मुझ से यह आप मॉवाइल आउडर हो गया आज के डिट में गलती से मैं इसे केंसल करना चाहता हूँ और जैसे यहापे इसको प्रक्ली करजीगा आप को जहाँ पर एक हैं product के बारे में यहां पर आपको डाल देना है कि मैं किस वज़ा से मैं इस प्रडॉक्ट को केंसिल करना चाहता हूं तो मैं उसको चूस कर लूँगा तो मैं सबसे फर्स्ट बड़ा का चूस कर लूँगा चूस कर लेने के बाद आपको यहां पर कुछ लिख देना है तो कुछ लिख लेने के बाद आपको continue बड़्य कर देना है जैसे यहाँ पर continue पर कीली किजिये गाएखर आपका order जो होगा केंसील हो जाएखर जैसी कि उपर में देख सेते हैं request right cancellation का है उसके बाद आप देख सेते हैं cancellation cancellation का यानी कि मेरा order cancel हो चुका है तापको चेखθे लगा और और यहां-पे लेख सेते हैं कि मेरा जो ओडर था वो केंसिल हो चुका है तो दोस्तों आप लोग भी कुछ इस तरह से अपने फिलीप काड अप्लीकेशन से ओडर को केंसिल कर सकते हैं तो केंसिल करना से लिए ते वीडियो को लाइक किजिए और हमारे चैनल को सच्क्राब कर लीजिए